Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो ध्यान दीजिएगा, a shopkeeper allows 23% commission in his advertised price and still makes a profit of 10%. If he gains rupees 56 on one item, find his advertised price. तो क्या कर रहा है कि एक शॉपकीपर है और वो अलाउ कर रहा है 23% का कमीशन। 23% कमीशन का मतलब क्या? 23% का छूट दे रहा है। कमीशन का मतलब क्या, क्या होता है? छूट होता है। इन हिज एडवर्टाइज्ड प्राइस, तो वह छूट दे रहा है किसमें? एडवर्टाइज्ड प्राइस में दे रहा है। तो एडवर्टाइज्ड प्राइस क्या है? यह वह प्राइस है जिस पर वह, अ, अखबार में या किसी न्यूज़पेपर में, अ, इश्तिहार निकाला है और वहाँ पर अपने प्रोडक्ट का प्राइस जो है दिखाया हुआ है, ठीक है, मतलब कि एडवर्टीजमेंट किया हुआ है। तो जब एडवर्टीजमेंट करते हैं तो प्राइस को बढ़ाकर लिखा गया है यहाँ पर, मतलब ये जो एडवर्टाइज प्राइस होता है ना वही मार्क्ड प्राइस होता है। तो वो मार्क्ड प्राइस से 23% का छूट दे करके बेच रहा है प्रोडक्ट, ठीक है। यही लिखा हुआ है कि allows 23% commission in his advertise price and still, फिर भी, लेकिन फिर भी जब वो 23% डिस्काउंट दे रहा है, 23% कमीशन दे रहा है, फिर भी उसे क्या हो रहा है, still makes a profit of, फिर भी उसे Profit हो रहा है कितना, 10% का। अच्छा, 10% का Profit हो जा रहा है फिर भी। अब यहाँ बोल रहा है क्या, if he gains rupees fifty six, अब वो फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का यदि फायदा होता है, गेन होता है ऑन वन आइटम, वही जो एडवर्टाइज प्राइस पर जो, अ, आइटम का दिखाया हुआ है उसमें से एक आइटम यदि बिकती है तो, अ, फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का फायदा हो रहा है। तो कह रहा है कि फाइंड his advertise price, तो बताइए कि एडवर्टाइज प्राइस कितना था, कितने पे मतलब वो न्यूज़पेपर में दिखाया हुआ था। तो करेंगे क्या कि यहाँ पर हम जानते हैं कि यहाँ पर सीपी का यूज हो रहा है और एसपी का भी, और यहाँ पर एडवर्टाइज प्राइस मतलब कि एमपी का भी यूज हो रहा है। तो हम यहाँ पर बना लेंगे एक डायग्राम, ये बहुत बहुत ज़रूरी है, सीपी, एमपी और यहाँ हो जाएगा एसपी। अब यहाँ पर समझना आपको बहुत ज़रूरी है कि एमपी जो है यहाँ पर वही है आपका advertised price, sorry advertised price, ठीक है, एडवर्टाइज्ड प्राइस बराबर है एमपी। ओके, अब यहाँ हम देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। देखिए क्या दिया हुआ है, शॉपकीपर जो है अलाउ कर रहा है 23% कमीशन, तो यहाँ पर एमपी और एसपी में छूट हो रही है, मतलब, मतलब एडवर्टाइज प्राइस से ये जब सेल कर रहा है तो यहाँ पर 23% का छूट मिल रहा है, तो यहाँ दे दिया ये 23% का डिस्काउंट, ठीक है, इसको बोल सकते हैं डिस्काउंट। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, and still makes a profit of 10%। अभी, अभी भी उसको जब देने पर क्या हो रहा है, टेन परसेंट का डिस्काउंट, टेन परसेंट का Profit हो रहा है। तो 10% का Profit होने का मतलब क्या, सीपी और एसपी में Profit होगा। एकदम ध्यान रखिए, जब भी डिस्काउंट या कमीशन या रिबेट की बात होगी तो हमेशा एमपी और एसपी में होगा, इसके बीच में होगा। तो ये डिस्काउंट यहाँ पर दिया जाता है, और सीपी और एसपी में जो है Profit परसेंट या Loss परसेंट या Profit या Loss की बात होगी या होती है, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है कि Profit बना रहा है टेन परसेंट, मतलब सीपी और एसपी में जो Profit हो रहा है वो हो रहा है टेन परसेंट का। और ये जो, और आगे ये भी दे दिया है टेन परसेंट का हो रहा है ना, तो कितना Profit है ये भी दे दिया है, मतलब परसेंटेज में तो दिया ही हुआ है, यहाँ पर परसेंटेज में दे दिया कि Profit है टेन परसेंट, तो लिख लेते हैं profit percent, profit percent is equal to है टेन परसेंट, लेकिन Profit बराबर भी दे दिया है। Profit मतलब बराबर होता है गेन, और गेन और Profit दोनों मतलब यहाँ पर दे दिया गेन दे दिया gains rupees fifty six rupees, fifty six rupees दे दिया है, ठीक है, ये दोनों दे दिया है, समझिए ध्यान से। अब कह रहा है कि फाइंड his advertised price. अब पूछ रहा है कि ये जो एडवर्टाइज प्राइस है मतलब एमपी जो है इसका, वो बताइए एडवर्टाइज्ड प्राइस। तो अब ध्यान दीजिए कैसे पता करेंगे, तो यहाँ पर सीपी और एसपी में जो रिलेशन होता है Profit परसेंट का वही यूज करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पर मैं थोड़ा सा दूर तक देख सकता हूँ। देखिए आप जो है ना कोई क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं तो जो भी दिया रहता है उसमें से, तो आप दूर तक तभी देख सकते हैं, मतलब दूरदृष्टि तभी बन पाएगी आपकी जब आप बहुत सारे क्वेश्चंस किए हुए हैं उस पर, और आप हर तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आप समझ गए हैं कि इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, तो वही आपका अभी फेज चल रहा है। मतलब आप जो है इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, यदि सॉल्व कर रहे हैं तो, तो आप जो है ये सब बिल्डअप कर रहे हैं, आपकी जो दृष्टि है वो बड़ी हो रही है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये सीपी और एसपी में जो यहाँ पर रिलेशन दिया हुआ है कैसे निकल निकलेगा यहाँ पर सीपी। पहले आप निकालेंगे सीपी, उसके बाद एसपी निकालेंगे और एसपी के बाद एमपी निकल जाएगा। तो कैसे सीपी निकलेगा, देखिए आपने पढ़ा फार्मूला पढ़ा होगा Profit परसेंट का, यहाँ पर देखिए Profit दिया हुआ है, Profit परसेंट भी, और यहाँ पे Profit भी दिया हुआ है, तो हम इसी का यूज करेंगे। हम लोग जानते हैं फार्मूला एक होता है Profit परसेंट इक्वल टू होता है Profit, जितना भी Profit हो रहा होगा उसको ऊपर लिखेंगे, अपान नीचे लिखेंगे सीपी और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। तो यही होता है फार्मूला ना। तो Profit का फार्मूला क्या होता है, Profit का फार्मूला होता है ये चीज़ जो आप जानते होंगे, Profit इक्वल टू होता है एसपी माइनस सीपी, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा लेंदी ले जाऊंगा क्योंकि थोड़ा समझाना है आपको इसके इसमें, ठीक है। चलिए हम सॉल्व करते हैं। तो अब यहाँ सॉल्यूशन करेंगे, तो यहाँ ध्यान दीजिए केवल इन दोनों फार्मूले का यूज करके हम यहाँ पे सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर सीपी को हम मान लेंगे एक्स, ठीक है। तो पहले हम सीपी को मान लेते हैं एक्स, हमें निकालना है एडवर्टाइज प्राइस, मानते हैं एमपी निकालना है, लेकिन पहले हमें सीपी यहाँ पर मानना पड़ेगा तभी हम यहाँ पे यूज कर पाएंगे। Let CP of the product be X rupees. मान लीजिए सीपी जो है एक्स है, अब यदि एक्स सीपी है तो हम यहाँ पर Profit परसेंट का फॉर्मूला लगा करके कैलकुलेट कर सकते हैं कौन सा सीपी फाइंड कर सकते हैं। क्यों सीपी फाइंड कर लेंगे आप, क्योंकि Profit परसेंट दिया हुआ है टेन परसेंट, Profit भी दिया हुआ है फिफ्टी सिक्स रुपीज़, तो सीपी बचाना बस। तो किसी भी इक्वेशन में यहाँ पर तीन वेरिएबल्स हैं, Profit परसेंट, Profit, सीपी, इन तीनों में से कोई भी दो पता रहेगा तो तीसरा वाला फाइंड हो जाता है। तो यहाँ पर सीपी फाइंड हो जाएगा क्योंकि Profit परसेंट और Profit दिया हुआ है, है कि नहीं। तो बस यहाँ से आप जो पहले सीपी निकालेंगे, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे सिंस we know that क्या profit percent is equal to, we know that profit percent is equal to profit upon CP multiplied by hundred, right. तो Profit परसेंट आपका दिया हुआ है ten percent, this is ten percent equal to profit is equal to यहाँ पर है फिफ्टी सिक्स अपान सीपी कितना है, सीपी आपका है, हमने माना है यहाँ पर सीपी एक्स माना है, ठीक है, आप यहाँ लिख लेंगे एक्स रुपीज इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पर सीपी निकल जाएगा एक्स, ठीक है, कैसे में निकलेगा, तो यहाँ पर टेन परसेंट दिया हुआ, मतलब Profit परसेंट की जगह पे लिखे हैं टेन परसेंट, टेन परसेंट नहीं लिखना चाहिए बल्कि लिखना चाहिए केवल टेन, क्योंकि अब परसेंटेज यहाँ लिख रहे हैं केवल टेन है, परसेंट लिखने की जरूरत नहीं है। ओके, मतलब कि यहाँ पर अब एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ मिल जाएगा टेन एक्स इक्वल टू मिल जाएगा यहाँ पर फिफ्टी सिक्स हंड्रेड। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई, यहाँ से एक्स निकालेंगे, एक्स बराबर निकल जाएगा टेन से डिवाइड कर लीजिए तो मिल जाएगा फिफ्टी सिक्स हंड्रेड अपान टेन, ये मिल जाएगा जीरो जीरो कैंसिल हो गया, मतलब मिल जाएगा आपको फाइव सिक्स जीरो रुपीज़, ठीक है। एक्स निकल गया मतलब क्या निकल गया, सो यहाँ पर निकल लिख सकते हैं आप कि so C P, C P equal to हो गया फाइव हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़। अब आपने जब यहाँ पर सीपी निकाल लिया फाइव हंड्रेड सिक्सटी, तो अब निकालना है आपको एसपी, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पर Profit दिया हुआ है एसपी माइनस सीपी, तो we know that profit is equal to, sorry profit is equal to SP minus CP होता है ना, एसपी माइनस सीपी। यहाँ पर आपको सीपी पता चल गया और Profit तो पता ही है फिफ्टी सिक्स है, यहाँ रख लेते हैं फिफ्टी सिक्स इक्वल टू मिल जाएगा एसपी माइनस सीपी, और सीपी आपको पता है, सीपी है आपका यहाँ पे फाइव हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़, तो यहाँ लिख लेंगे फाइव हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़। तो आपका एसपी निकल जाएगा और यहाँ से निकलेगा एसपी इक्वल टू, देखिए इसको ले जाकर जोड़ दे, इसमें ऐड कर देंगे फिफ्टी सिक्स में, तो ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड सिक्सटी। कितना आ जाएगा, सिक्स और जीरो सिक्स हो जाएगा, सिक्स और फाइव इलेवन का one, one carry over, and five और वन, फाइव और वन सिक्स, तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज हो गया एसपी। हमें निकालना क्या है एक्चुअली, एमपी निकालना है। अब हमारा एसपी निकल गया, तो एसपी निकल गया हमारा, यहाँ पर लिख लेंगे सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन, अब ध्यान दीजिए हमारा सारा काम हो चुका है। अब एमपी निकालना है। एमपी एमपी और एसपी में एक रिलेशन होता है, फार्मूला होता है जो आपको याद होना चाहिए हमेशा। जब एमपी दिया हो, एसपी दिया हो और डिस्काउंट परसेंट दिया हो, तब एक फार्मूला होता है इन तीनों में रिलेशन का, इन तीनों के रिलेशन का, इन तीनों को मिला करके वो क्या होता है कि दो फार्मूले एक्चुअली होते हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पहले। आ, पहला होता है एसपी बराबर, पहला होता है एसपी बराबर होता है जो सेलिंग प्राइस होती है वो निकालने के लिए क्या होता है, एमपी में मल्टीप्लाई कर देते हैं hundred minus discount percent, discount percent upon hundred, ये फार्मूला एक होता है। और एमपी यदि निकालना हो तो इसी को हम उलट यहाँ पे उल्टा कर देते हैं, रेसिप्रोकल कर देते हैं और मिल जाता है हमें SP multiplied by hundred upon यहाँ पे हो गया हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट, ठीक है, ये फार्मूला। हमें तो निकालना है एमपी ना, और एसपी पता है यहाँ पर, एसपी हमें यहाँ पर क्या है, सेलिंग प्राइस पता है सिक्सटीन सिक्सटीन। अब हम क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे और देखिए डिस्काउंट परसेंट हमेशा यूज होगा यहाँ पे, तो एमपी, एसपी और डिस्काउंट परसेंट में ये फार्मूले दो होते हैं, इनको एकदम याद रखिएगा जब इस तरह क्वेश्चन आएंगे तो तभी एमपी निकल पाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम जो है फार्मूला यूज करेंगे और सो यहाँ पे हो जाएगा एमपी, एमपी इक्वल टू हो जाएगा SP multiplied by hundred upon ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट। तो डिस्काउंट परसेंट कितना दिया हुआ है, यहाँ पर दिया ट्वेंटी थ्री परसेंट, तो यहाँ पर लिख सकते हैं ट्वेंटी थ्री। अब यहाँ पर एसपी की वैल्यू रख दीजिए सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन आएगा इंटू यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड अपान यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड में से ट्वेंटी थ्री माइनस करेंगे कितना आएगा बताइए, यहाँ से आएगा सेवेंटी सेवन। अब यहाँ से इलेवन से कैंसिल आउट कर सकते हैं, इलेवन सेवन या सेवेंटी सेवन, यहाँ पे हो जाएगा तो इलेवन फाइव या फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव हो जाएगा और बचेगा सिक्स, तो बचेगा तो हो जाएगा सिक्सटी सिक्स आ जाएगा यहाँ से, तो इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ से सेवन वन जा सेवन और सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ जो बचा हुआ है एट और हंड्रेड मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिलेगा आपको एट हंड्रेड रुपीज़। ये आपका आ गया एम पी, तो लिख सकते हैं hence advertised, advertised, advertised price of the item, item means this is equal to MP, यही एमपी के बराबर है और वो इक्वल टू आ गया हमारा eight hundred rupees. This is your final answer. Okay, eight hundred rupees. Thank you so much for watching. Bye.